मनिक पूर हडवा में घोसी पुलिस का नम ताउंडो बीस वशी यूपती को पीट-पीट कर अदमरा हालत में छोड़ दिया वह कमभीर रूप से खायल है वह प्राइवेट हॉस्पिटल में उसका इलाज हो रहा है गुलाबी सेना की जिला द्यक्ष मीरा यादो की दिहाड की अब आरपार होगा फैसला होसी कोतवाली के ग्राम मानिक पुर हुडवा में विवाज जमीन पर घवरिया को सी कोतवाल मकान निर्माण करवा रहे थे जिस पर विरोध राम अवध यादो के परिवार के लोग कर रहे थे गुरुवार के दिन में दो बजे कोतवाल दलबल के साथ पौच कर निर्माण काम शुरू करवा दिया विरोध कर रही रंजना यादो पुत्री स्वर्गवासी राम अवध यादो उम्र 20 साल को सारे गाउं के सामने लाद घुंसों से बुरी तरे पीट कर घायल अवस्ता में तडपता हुआ छोड़ कर गाली देते हुए वापस चले गए घायल रंजना का इलाज घोजी में ही प्राइवेट हॉस्पिटल में हो रहा है इस घटना की जानकारी होने पर गुलावी सेना की चिला द्यक्ष मीरायादो घटना स्थल पर पहुश कर जाज़ पढ़ताल में पीडित के पास पहुची और वास्तिविक्ता के जानकारी ली उसके बाद इनने कहा कि अब लडाई आर पार होगी उसके ठार होगी